नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अतुल, आप देख रहे हैं Repairing gyaan यूट्यूब चैनल। आज की इस video में आप Scooter के जो rear brake shoe होते हैं उन्हें घर पे कैसे replace करें ये सीखेंगे। ये जो Scooter है ये हीरो होंडा का प्लेजर है, 2009 का मॉडल है। और brake shoe बदलने की जो method मैं इसमें बताऊंगा वो आपके Maestro, Maestro Edge, new वाली Pleasure, old Pleasure, Activa, Jupiter, इन सब में सेम रहेगी। brake shoe कब हमें बदलना है ये कैसे पता चलेगा, इसके बारे में मैंने video के एंड में बात की है। और अगर आप समय से brake shoe नहीं बदलते हैं तो उससे होगा ये कि जो ब्रेक ड्रम है वो घिस जाएंगे और जब आप नया brake shoe लगाने जाएंगे तो उस ब्रेक ड्रम और आपके brake shoe में जो गैप होना चाहिए वो बढ़ जाएगा, जिससे जो ब्रेक है वो अच्छे से वर्क नहीं करेंगे। इसलिए हमें brake shoe जो है समय समय पे बदलते रहना चाहिए। brake shoe खोलने के लिए 24 नंबर का नट है, इसे आपको खोलना होगा। इसको खोलने के लिए हमारे पास ये डबल साइडेड सॉकेट रेंच है, इसी तरह का टूल आपको चाहिए होगा। इसको आप बीच में ऐसे फंसाइए और नीचे की ओर जोर से आप इसको धक्का दीजिए, जिससे ये नट खुल जाएगा। इसको होल्ड करके रखिए और टायर को आगे की ओर घुमाते रहिए, इससे आपका समय बचेगा और ये जो नट है बहुत ही जल्दी बाहर आ जाएगा। नट बाहर आने के बाद ये टायर को आपको आराम से दाएं बाएं करते हुए निकालना है, जैसे मैं निकाल रहा हूँ, क्योंकि अगर आप इसे डायरेक्ट निकालने जाओगे तो ये नहीं निकलेगा। टायर निकलने के बाद ये अंदर ही फंसा रहता है, तो Scooter को आपको बाएं झुकाना है और इस टायर को बाहर निकाल लेना है। काफ़ी इजी method है, जैसा मैंने video में किया वैसा आप भी को भी करना होगा। ये है हमारे brake shoe जिन्हें हमें replace करना है। उससे पहले मैं बहुत अच्छी आपको एक चीज़ दिखाता हूँ जो आप अब मिस करेंगे। ये आप हीरो होंडा का लोगो देख सकते हैं, ये सिर्फ उन्हीं गाड़ियों में होगा जो इसे हीरो होंडा ने मैन्युफैक्चर किया है। इस brake shoe को बाहर निकालना है तो दोनों का आपको इस तरह से फोल्ड करना है और ये बाहर आ जाएगा। अगर आप फोल्ड नहीं करोगे, डायरेक्ट निकालने जाओगे तो ये कभी नहीं निकलेगा, बहुत मेहनत आपकी लग जाएगी। ये है पुराने brake shoe. देखने में आपको लग रहा होगा कि ये तो बिल्कुल सही है, पर असल में ये सही नहीं होते। समय के साथ इनमें घिसावट आती है। ये जो ऊपर का आप मटेरियल देख रहे हो ये लेदर है, ये घिस जाता है, जिससे कि फिर ब्रेक जो है वो अपने अच्छे काम नहीं करते हैं। और जब ये मटेरियल हार्ड हो जाता है तो फिर ये ब्रेक ड्रम को भी घिस, पूरा घिस देगा। घिसने से मेरा मतलब है कि जो उसका लोहा रहता है उसमें थोड़ा गैप बन जाता है, जिससे कि जो ब्रेक है वो अच्छे से वर्क नहीं करते। और जो ब्रेक होता है वो एक Scooter या किसी भी व्हीकल के लिए बहुत ही ज़रूरी पार्ट है। ये हम इसे ओरिजिनल से replace करेंगे। ये हीरो का जेन्युइन brake shoe है, ये hero pleasure के लिए है। ये दो सौ पैंतालीस रुपये का पड़ा है। और नीचे आप इसका ओरिजिनल पार्ट है भी या नहीं ये मैसेज करके आप चेक कर सकते हैं।
इस पैकेट में हमें तीन स्प्रिंग मिलती है। काम हमारा दो ही स्प्रिंग का है, एक एक्स्ट्रा स्प्रिंग पता नहीं किस लिए दी गई है। ये पुरानी स्प्रिंग है बाएं साइड, तो नई स्प्रिंग ही आप लगाइएगा, पुरानी स्प्रिंग मत यूज करिएगा नए brake shoe के साथ। और ये है नए brake shoe. क्वालिटी की बात करूँ तो सेम ही है, जैसा पहले आता था वैसा ही brake shoe अभी भी आ रहा है, कोई बहुत ज़्यादा बदलाव नहीं है। ठीक है, ओरिजिनल है, पीस ऑफ माइंड रहेगा कि हमने जेन्युइन पार्ट डाला है। बाकी मार्केट में आपको अलग-अलग वैरायटी के brake shoe मिलते हैं जिनमें हम कंफ्यूज हो जाएंगे कौन सा brake shoe हम लगाएं कौन सा नहीं। पुराने वाले से मैं अभी आपको कंपेयर करके दिखाता हूँ, तो जो गैप है वो आप देखिएगा, क्योंकि उसी से हमें पता चलेगा। ये देखिए कितना ज़्यादा आपको गैप देखने को मिल रहा है। तो हम नए brake shoe को लगा देंगे। अब देखिए लगाने का एक तरीका होता है, वो आप समझ लीजिएगा। इस तरह से आपका brake shoe फिट होना चाहिए स्प्रिंग लगाने के बाद। इस तरह से स्प्रिंग लगाना थोड़ा ट्रिकी है, उसका एक शॉर्टकट होता है, वो मैं आपको बता देता हूँ। दोनों brake shoe को आपको इस तरह से लगाना है और स्प्रिंग को उसके होल में आपको फिट करना होगा। उसके लिए सबसे पहले एक एक साइड की स्प्रिंग आप फिट कर लीजिए इस तरह, और इसे दूसरी साइड भी हम फिट करेंगे। ये आपसे पहली बार में नहीं बनेगा अगर आप पहली बार ये कर रहे हैं, लेकिन थोड़ा ठंडे दिमाग से करेंगे तो आपसे ये आ जाएगा। स्प्रिंग फिट होने के बाद खींच के इसको इस तरह से बराबर ला देना है और इस तरह से हमारा brake shoe फिट होगा। कुछ इस तरह से हमारा brake shoe लगना चाहिए स्प्रिंग लगाने के बाद। और स्प्रिंग लगाने के बाद एक चीज़ आप ज़रूर चेक कर लीजिएगा, क्योंकि कई बार मैन्युफैक्चरिंग में भी दिक्कत होती है। जो नए brake shoe होते हैं उनकी मैन्युफैक्चरिंग में ये हिस्सा जो है बिल्कुल बराबर होना चाहिए। ऊपर नीचे है, आपने brake shoe को अच्छे से फिट भी कर लिया लेकिन फिर भी ऊपर नीचे है, तो इसको आपने जहाँ से लाया है वहाँ से आप इसको ले जाके रिप्लेस करके दूसरा brake shoe ले लीजिएगा, क्योंकि अगर ये एक समान नहीं रहा तो ये brake shoe आपके ड्रम में फिट नहीं होगा, हो ही जाएगा तो टायर आपका लॉक ही रहेगा। इसमें कहीं पे भी ग्रीस नहीं लगाते हैं, ध्यान रखिएगा। जहाँ जहाँ ग्रीस आपको अप्लाई करना है वो मैं बता दूंगा। इन तीन पार्ट में ही ग्रीस आपको लगाना है, वो भी बहुत ही कम क्वांटिटी में। मोबिल ऑयल कृपया करके नहीं इस्तेमाल करिएगा। मोबिल ऑयल अगर आप यहाँ पे डाल देंगे तो मोबिल ऑयल के जो छींटे हैं, टायर घूमेगा, जो छींटे हैं वो ब्रेक ड्रम में पड़ेंगे और brake shoe वहाँ पे वर्क नहीं करेगा, वो बिल्कुल ही ये स्मूथ हो जाएगा ऑयल की वजह से, तो ये अच्छे से वर्क नहीं करेगा। तो इसमें मोबिल ऑयल कहीं पे भी इस्तेमाल नहीं होता है, ना ही brake shoe पे हमारा मोबिल ऑयल इस्तेमाल होता है। सिर्फ स्प्रिंग में थोड़ा सा हमें ग्रीस लगाना होता है, वो मैं आगे आपको बताता हूँ। brake shoe को लगाने से पहले आपको ये ब्रेक कैम जो है इसको लूज कर लेना है।
लूज इसलिए किया जाता है जिससे कि ये जो आप ब्रेक कैम का देख रहे हैं ये इसके समानांतर हो जाए और जब हम brake shoe लगाएं तो आसानी से ये लग जाए। खोल लेंगे तो ज़्यादा अच्छा है, नहीं खोलेंगे तो लूज तो आपको करना ही पड़ेगा। brake shoe लगाने के लिए सबसे पहले एक साइड का brake shoe आपको फिट करना है। इस तरह से आप एक साइड का brake shoe फिट कर लीजिए। उसके बाद दूसरी साइड का थोड़ा खींच के आपको फिट करना पड़ेगा। यहाँ पे आपको थोड़ी ताकत लगानी पड़ेगी और जैसे ही ये ऊपर वाले पॉइंट पे जाएगा ये हमारा brake shoe फिट हो गया। बहुत ही इजी है। अगर आपको सही मेथड जो मैंने अभी आपको बताई है खोलने और फिट करने की, उनको आप फॉलो करेंगे तो ये आपको काफ़ी हेल्प करेगा। हाथ में कभी-कभी हमारे ग्रीस लग जाता है ये सब खोलते निकालते, तो एक बार brake shoe को साफ कपड़े से अच्छे से पोंछ लीजिएगा। थोड़ा सा भी ग्रीस का अमाउंट नहीं होना चाहिए। अब इसमें ग्रीस कहाँ हम लगाएंगे, तो थोड़ा सा हमें ग्रीस ऊपर वाली स्प्रिंग में लगाना है, बहुत ही थोड़ा सा ग्रीस बस इसका, और नीचे वाली स्प्रिंग, दोनों स्प्रिंग में बहुत ही कम ग्रीस हमें अप्लाई करना है। और बीच वाले शाफ्ट में भी हमें ग्रीस अप्लाई करना है, बहुत ही कम। मोबिल ऑयल का जैसे बताया है कोई भी इसमें इस्तेमाल नहीं होगा। टायर को वापस फिट करना है तो अगेन आपको Scooter को बाईं ओर झुकाना पड़ेगा, तब जाके ये टायर अंदर जाएगा। टायर को उठा के उसके एक्सल में आप फिट कर दीजिए, घुमा के एक बार देख लीजिए फ्री है टायर या नहीं। अगेन यहाँ पे हमें थोड़ा सा ग्रीस अप्लाई करना है और नट को हमें लगा देना है। नट से पहले ये वाशर आप लगा दीजिएगा, यहाँ पे वाशर लगाना मत भूलिएगा। नट को आपको बहुत ही हल्के हाथों से टाइट करना है, इस तरह से टाइट नहीं करना है, इस तरह से बहुत ही हल्के हाथों से आपको टाइट करना है। यहाँ की जो थ्रेड है वो डैमेज नहीं होनी चाहिए, क्योंकि डैमेज हो गई थ्रेड तो आपका काम बहुत बढ़ जाएगा। अगेन आपको सॉकेट रेंच लगाना है यहाँ पे और टायर को उल्टा घुमाना है जिससे कि हमारा टाइम बचे। और एक मूवमेंट आएगा कि टायर अब ये अच्छे से नट टाइट हो जाएगा, लेकिन अभी हमें इसको और टाइट करना है। उसके लिए हमें साइड स्टैंड में लगाना है Scooter. आगे पीछे आप दो ईंट लगा लीजिए और किसी की हेल्प ले लीजिएगा। यहाँ पे ईंट लगाने के बाद हमें इस टायर को, जो इसका नट है, बहुत ही अच्छे से टाइट करना है। अब देखिए आप नट टाइट करते समय टायर भी घूम रहा है। थोड़ा सा आप किसी की हेल्प ले लीजिए और इसे अच्छे से टाइट कर दीजिएगा, क्योंकि अगर अच्छे से टाइट नहीं हुआ तो टायर ये रास्ते में खुलेगा, आपका Scooter कहीं होगा, आप कहीं होंगे और आपका टायर कहीं और जाके गिरेगा। ये हमारा हीरो होंडा का प्लेजर है। पुराने सब्सक्राइबर हैं तो आपको पता होगा मेरे चैनल की शुरुआत इसी गाड़ी से हुई थी।
अब आपको पता कैसे चलेगा कि brake shoe कब बदलना है? तो ये वाला जो आप पॉइंट देख रहे हैं ना, ये चीज़ इसके अगर बराबर आ जाए तब आपको brake shoe बदल देने हैं, क्योंकि हमें टाइम टाइम पे हम इसको एडजस्ट करते रहते हैं, तो एक टाइम आएगा कि ये दोनों बराबर हो जाएंगे। अब brake shoe लगाने के बाद, टायर लगाने के बाद, सब कुछ करने के बाद आपको ब्रेक कैम को एडजस्ट करना है। उसके पीछे एक नट लगा रहता है, टायर को घुमा घुमा के आपको इसको एडजस्ट करना है। टायर हमारा फ्री होना चाहिए और ब्रेक में भी थोड़ा प्ले होना चाहिए, बहुत हल्का सा प्ले, जिस वही हमारा परफेक्ट कहलाएगा। तो इसे हम थोड़ा थोड़ा घुमा के टाइट करेंगे। टायर अगर फ्री नहीं हुआ, हमने ज़्यादा टाइट कर दिया ब्रेक कैम को, तो फिर माइलेज कम हो जाएगा, क्योंकि टायर आपका लॉक रहेगा, brake shoe भी फालतू में घिसेंगे। काम पूरा हो चुका है, ब्रेक बिल्कुल परफेक्ट वर्क कर रहे हैं। उम्मीद है इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला होगा। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करिएगा, अपने मित्रों के साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा, और अगर आपको मेरे चैनल का कंटेंट पसंद आता है तो चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो करना मत भूलिएगा। कोई डाउट है तो नीचे कमेंट करके पूछ लीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।